Cook's creation with Pinki Sharma में आप सभी का स्वागत है। Hello friends, कैसे हैं आप सभी? आज हम बनाएंगे एक लंच बॉक्स की इजी सी रेसिपी जो बहुत ज़्यादा हेल्दी है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आई। आप एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए और बनाना भी आसान है। सुबह की दौड़ में आप इसे आसानी से बना सकते हैं, कोई भी ज़्यादा प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ फोर टेबल स्पून सूजी ली है। तो ये नॉर्मल वाली सूजी जिससे हम हलवा बनाते हैं, और सेम कप या स्पून से आप दही ले लीजिए। तो ये लगभग अगर खट्टा है तो थोड़ा भी ले सकते हैं। तो चार चम्मच के करीब ही दही लिया है और उतनी ही सूजी ली है, और थोड़ा सा पानी इसमें डालकर इससे मिक्स कर लेंगे और दस मिनट के लिए देंगे सूजी को फूलने में टाइम लगता है। आपसे मेरी प्यारी सी गुजारिश है फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब लेते हैं कॉर्न। तो आप इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो मैंने सूजी से जस्ट डबल मैंने sweet corn लिए हैं। तो ये फ्रोजन वाले sweet corn हैं, आप फ्रेश वाले भी ले सकते हैं। साथ ही इसमें बहुत थोड़ी सी हरी मिर्च डाली है और बहुत छोटा सा एक अदरक का टुकड़ा डाला है। तो लिए बना रहे हैं इसलिए बहुत स्पाइसी नहीं किया इसे। आप इसमें फ्लेक्स डाल सकते हैं बाद में ऊपर से। तो इसको दरदरा पीसना है, हल्का सा पानी डाल लीजिएगा और दरदरा सा पीस लीजिएगा। तो ये कच्चे ही sweet corn लिए थे मैंने, इनको बॉईल नहीं किया था। इसको सूजी वाले बैटर में मिक्स करना है। साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसे हिलाकर और डाल दिया है। तो ये बैटर हमें बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं चाहिए, हल्का सा थिक चाहिए। आप देखते हैं कितना थिक। आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड। आगे मैंने दो तरह से बताया, तो बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा और सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। और कलर आए इस मैंने यहाँ पर बहुत थोड़ी सी हल्दी डाली है, साथ ही थोड़े ऑरिगेनो डाले हैं। आपके पास पिज़्ज़ा सीजनिंग है वो डाल दीजिए, बच्चों को पसंद आएगा ये। आप अगर बनाएंगे तो पक्का वो लंच बॉक्स फिनिश कर कर ही आएंगे। साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और बहुत अच्छे से मिक्स करना है। और चूँकि हम इंस्टेंट बना रहे हैं ये नाश्ता, तो इसके लिए हमें इसमें थोड़ा सा इनो या फिर सोडा यूज़ करना पड़ेगा। तो बहुत सा सोडा डाल रही हूँ और सोडा डालने के बाद फटाफट से मिक्स कर लीजिए। अब ले लेते हैं एक अप्पे पैन। अप्पे पैन में मैंने बहुत थोड़ा थोड़ा सा घी डाला है। तो इस नाश्ते को आप घी पे बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और हेल्दी भी रहेगा बच्चों के लिए। साथ ही इसमें थोड़ा थोड़ा सा तिल डाल दिए हैं और एक एक कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। तो ये ऑप्शनल है, आप ना करना चाहें तो आप सीधे घी में आप इस तरह से बैटर को डाल दीजिए। तो कम कम ही डालिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा फूलेंगे भी और छोटे रहते हैं तो बच्चों को खाने में भी अच्छे लगते हैं।
और सारी प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम करनी है। इसको ढक्कन लगा देंगे और पकने देंगे कम से कम चार से पाँच मिनट बाद इसको चेक करेंगे। देखिए कितना अच्छा सा सुनहरा कलर आया है और आप बिल्कुल निस्फिक्र रहिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से कुक हो जाता है ये। मेरा बेटा भी अभी साढ़े तीन साल का है, अभी उसने स्कूल जाना शुरू किया है। तो मैंने ये खुद रियलाइज़ किया है कि ये रेसिपी बच्चों को पसंद आएगी अगर आप बना कर देंगे। मेरा बेटा भी अच्छे से खाकर आया और घर पर आकर भी बोला कि माँ मुझे अच्छा लगा, तो आप ज़रूर बनाकर खिलाइए अपने बच्चों को, ये हेल्दी है, इसमें कोई भी हमने अनहेल्दी चीज़ यूज़ नहीं की है फ्रेंड्स। और बनाना बिल्कुल आसान है, तो सुबह की भागदौड़ में आप इसे आसानी से बना सकते हैं और बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि ठंडे होने के बाद ये अच्छे नहीं लगेंगे, ठंडे होने के बाद भी ये सॉफ्ट रहेंगे। तो लीजिए हमारा लंच बॉक्स रेडी है और साथ ही मैंने थोड़ा सा सॉस रखा है, साथ ही ड्राई किए हुए, ड्राई रोस्ट किए हुए मखाने रख दिए हैं। आ, सिर्फ दो घंटे के लिए जाता है तो इतना नाश्ता सफिशिएंट है उसके लिए। और अगर आपका बच्चा नहीं खा के आता तो आप पराठे के साथ थोड़ा सा ये भी रख दिए तो ज़रूर खा कर आएगा। और दूसरी तरह के हम अप्पे बना लेते हैं, तो इसके लिए मैंने कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, जैसे कि प्याज, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, टमाटर। आप इस और भी ले सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया है और बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है, क्योंकि बड़ों के लिए बनाए हैं। तो सेम बैटर बचा हुआ था जो एक बार मैं ज़्यादा बनाए तो वो मैंने बच्चे के लंच बॉक्स में रख दिए और सादा बैटर से मैं हम सबके लिए बना रही हूँ। तो इस तरह से सब्जियों को मिक्स करके थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से और बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि हमने वेजिटेबल ऐड की हैं। और इसी तरह से इनको भी हम पका लेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा फ्रेंड्स, आप एक बार बना कर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, स्पेशली आपके बच्चों को। अगर आपके बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप बहुत बारीक बारीक चॉप कर कर डाल दीजिए। और मेरा तो अभी छोटा है तो वो प्याज वगैरह बिल्कुल नहीं खाता है, तो मैंने उसके लिए प्लेन बनाए थे पर उसे अच्छे लगे। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए फ्रेंड्स जुड़े रहिएगा cook's creation with Pinki Sharma के साथ। ऐसा नहीं है कि ये रेसिपी आप सिर्फ अप्पे पैन में बना सकते हैं, आप इसको चाहें तो पैन केक की तरह आप तवे पर भी बना सकते हैं, तवे पर भी उतना ही टेस्टी बनेगा। आप चाहें तो अप्पे के रूप में बनाइए या फिर आप छोटे-छोटे पैनकेक्स बना लीजिए तवे पर डालकर। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये रेसिपी और बनाना बिल्कुल आसान है। देखा ना आपने, इसे बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे अच्छी बात, आपको बहुत खुशी होगी जब आपका बेटा अच्छे से लंच फिनिश करके आएगा, तो आप एक बार बनाकर ज़रूर रखिएगा। इसी तरह की और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिएगा cook's creation with Pinki Sharma के साथ। खाइए, बनाइए और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care. Thanks for watching.